हाई गाइज आप सब कैसे होंगे अच्छे होंगे मस्त होंगे खोश होंगे आज का भीडिवे बताएंगे और दिखाएंगे कौन क्रेशर का Liner Plate टौप लाइनर प्लेट किस तरह से बनाएंगे उसके बारे में एंदिखाएंगे तह यह आज का वीडियो इस्टाट करते है इस Liner Plate को हम दो तरह के से करेंगे एक तो बैंड करके ही करेंगे मतलब taper करके cutting करेंगे और दूसरा ही जो marketing दिख रहा है pencil से marketing करके रखा हुआ एक सीधा तरह से cutting करेंगे तो तब तक plate को cutting कर लेते हैं तो अपना plate cutting हो चुका है और पहले जो tapeer करके cutting किया था उसको band भी कर लिया है टो ङणे बी successful हो गया एक तरहिकर से बनाया है और अलग तरीके से और एक जो सीधा प्लेट है इसको अलग तरीके से ही मतलब सीधा काट के अलग तरीके से मतलब दो तरीके से बनाएंगे तो इसको काट के इसको बैंड कर लेते हैं अमबर से मार के तो हमारा सारे प्लेट को हमने बैंड कर लिया है अब मार्किन कर लेते हैं मतलब 4 प्लेट काठिंग किया है हमने तो चार उप्लेट को मार्किंग कर लेते हैं तो दोस्तों आगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल पो सब्सक्राइब कर लिजिएगा और बिल आइकन दबा दिजिएगा क्योंकि क्रिशार संबंदें छोटा होया बड़ा हर कोई मैंने लिल्स का वीडियो अपना चैनल पर अपलट होता रहता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लिजेगा तो मार्किन होने के बाद कुछ इस तरह आ चुका है तो मार्किन भी हो चुका है अब काटिंग करेंगे तो दोस्तों आकर आप मेरे चैनल पर नाये हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन दबा दीजेगा क्योंकि क्रेशर संबंदी चोटा हो या वरा हर कई मैंटरिनिस का वीडियो अपना चैनल में अपलोट होता रहता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लिजेगा तो प्लेट को काटिंग करने के बाद और ग्लेंडर मारने के बाद कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है अ दोस्तो प्लेट को अभी लगा देते हैं और एक तरह तरह हमने पहले लगा दिया है और अभी दूसरे तरह अभी लगा रहा हूं तो दोस्तों अपना लाइनर प्लेट लगाना कम्प्लिट हो चुका है अब लाइनर प्लेट का जो बोल्ट है उस बोल्ट को टाइट कर लेते हैं बोल्ट लगाके टाइट भी कर देते हैं तो दोस्तों दोनों तरह फी लाइनर प्लेट हमने लगा दिया है और इस तरह भी पांच एक दिन पहले लगाया था और इसको अभी अभी लगाया हुआ है तो दोस्तों मिलता हूँ अगला वीडियो में तब तक के लिए असलाम वालाइकुम और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले